मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज है तीन फरवरी 2020 और आज हम इस वीडियो के माध्यम से भारत प्लस राजस्थान का संपूर्ण करंट जी के जो भी तीन फरवरी का तैयार हुआ है दोस्तों हम यह देखने वाले हैं। तो दोस्तों इसी के साथ प्रारंभ करते हैं। आज का हमारा प्रथम क्वेश्चन है, हाल ही में किस संगठन ने कोरोना वायरस प्रकोप के चलते अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? दोस्तों सर्वाधिक अभी चर्चा में है corona virus, corona virus, corona virus. तो इसके चलते हुए आपातकाल की घोषणा की है। एक संगठन है, उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है दोस्तों W H O, World Health Organization, World Health Organization. Okay दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन। ओके दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन। दोस्तों बात करें इसके मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय है दोस्तों जनेवा में। कहाँ पे दोस्तों? जनेवा में। इसका मुख्यालय है जनेवा में। किसका? डब्ल्यू एच ओ का। दोस्तों बात करते हैं कोरोना वायरस की। कोरोना वायरस है दोस्तों, यह कोरोना वायरस लगभग 18 प्लस देशों में ये फैल चुका है। इसी को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी है। किसने? डब्ल्यू एच ओ ने। कहाँ पे मुख्यालय इसका? तो इसका मुख्यालय है जनेवा में। ओके दोस्तों, समझ में आ गया होगा, कोरोना वायरस सर्वाधिक चर्चा में है तो याद करना। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे इसी के साथ में। हाल ही में आर्थिक सर्वेक्षण 2020 किसके द्वारा पेश किया गया? दोस्तों आर्थिक सर्वेक्षण 2020 किसके द्वारा पेश किया गया? तो यह पेश किया गया दोस्तों, पेश है, तैयार नहीं बोला है कि तैयार किया गया, पेश किया गया है निर्मला सीतारमण के द्वारा। निर्मला सीतारमण के द्वारा। कौन है ये? भारत की वित्त मंत्री है। कौन से मंत्री है दोस्तों? वित्त मंत्री, स्वतंत्र भारत की प्रथम वित्त मंत्री। दोस्तों स्वतंत्र भारत की प्रथम वित्त मंत्री, मैं ऐसे नहीं बोला कि भारत की प्रथम वित्त मंत्री, यह है स्वतंत्र भारत की प्रथम वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने। दोस्तों बात करें आर्थिक सर्वेक्षण परीक्षण 2020 जो है, इसका जो तैयार किया है ये किसने तैयार किया है? तो यह तैयार किया गया है दोस्तों, इसमें नाम दे रखा है, आपको दिख रहा होगा, कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कौन दोस्तों? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम ने इसको तैयार किया है, आर्थिक सर्वेक्षण को तैयार किया है। जबकि पेश किसने किया है दोस्तों? निर्मला सीतारमण ने। ओके दोस्तों, दोनों बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे इसी के साथ में। हाल ही में किस संगठन के द्वारा कम लागत वाले सैटेलाइट, दोस्तों कम लागत वाले सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स विकसित करने की घोषणा की है। तो ये किसने घोषणा की है? तो ये की है दोस्तों इसरो ने। किसने? इसरो ने। और इसरो का चेयरमैन आपको पता ही होगा दोस्तों कौन है? के सिवान। कौन है दोस्तों? के सिवान। के सिवान जिसके क्या है? चेयरमैन। किसके? इसरो के। और मुख्यालय पूछे तो बेंगलोर में। कहाँ पे दोस्तों? बेंगलोर में। और बेंगलोर कहाँ पे पड़ता है दोस्तों? कर्नाटका में पड़ता है। ओके दोस्तों, कम लागत वाले सैटेलाइट कौन लॉन्च करेगा? तो यह करेगा इसरो। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में राष्ट्रीय खेलों के छत्तीसवें संस्करण का शंभू कर शंभू कर का अनावरण कहाँ किया गया है? दोस्तों पहली बात तो ये पूछी जाएगी कि आपको राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा और कौन सा संस्करण है। तो इसका आयोजन किया जाएगा दोस्तों गोवा में। कहाँ पे किया जाएगा? गोवा में। और कौन सा संस्करण है? छत्तीसवां। तो शंभूकर भी कहाँ पे अनावरण किया गया है दोस्तों इसका? गोवा में। कहाँ पे? गोवा में। दोस्तों बात करोगे सर आपने ऐसे तो बता दिया कि अनावरण गोवा में किया गया है, परंतु शंभूकर है क्या चीज़? तो इसका शंभूकर है दोस्तों रुब्बी गुल्ला। क्या है दोस्तों? रुब्बी गुल्ला। समझ में आ गया हो दोस्तों क्या है दोस्तों शंभूकर? रुब्बी गुल्ला। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर इसी के साथ में। हाल ही में सामाजिक कार्यकर्ता और महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली महिला का निधन हो गया है, इनका क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है विद्या बाल। क्या नाम है दोस्तों? विद्या बाल। दोस्तों विद्या बालन का नाम तो आपने सुना होगा, विद्या बालन नहीं है, यह विद्या बाल है और सामाजिक कार्यकर्ता है। क्या है दोस्तों? सामाजिक कार्य करता है, महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली कौन? विद्या बाल। तो गलती मत करने क्या ना कि कहीं फिल्म से संबंधित कर दो, फिल्म से इनका कोई संबंध नहीं है, यह सामाजिक कार्य करता है। ओके दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। वायुसेना के किस विमान ने देश में तैयार बायोजेट ईंधन से सफलतापूर्वक उड़ान भरी है? दोस्तों इसका नाम है ए एन बत्तीस। बात करें बायोजेट, बायोगैस का नाम सुना होगा दोस्तों, गोबर गैस आती है, मीथेन से बनती है, तो उसका जो ईंधन है उसका सफलतापूर्वक उड़ान भरने वाला जो वायुयान है वह कौन सा है? तो ए एन बत्तीस। कहाँ से उड़ान भरा? तो ये लद्दाख से उड़ान भरा है दोस्तों। कहाँ से? लद्दाख हवाई अड्डे से। लद्दाख हवाई अड्डे से इसने उड़ान भरी है बायोजेट ईंधन। ओके दोस्तों, देश में ही तैयार किया गया था ये बायोजेट ईंधन और इसकी उड़ान लद्दाख से ए एन बत्तीस। ओके दोस्तों, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने भारत के किस चीते को लाने की मंजूरी दी है? तो भारत में कौन सा चीता लाया जाएगा? तो अफ्रीकी चीता लाया जाएगा। दोस्तों कहाँ का? अफ्रीकी चीता लाया जाएगा। बात करें सुप्रीम कोर्ट की तो सुप्रीम कोर्ट की जो अभी वर्तमान में अध्यक्ष है वह कौन है? मुख्य न्यायाधीश बोला जाए तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो Sharad Arvind Bobde, C A B, C A B, Sharad Arvind Bobde. Okay दोस्तों क्लियर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर इसी के साथ में। हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने विधान परिषद को समाप्त करने का प्रस्ताव पारित किया गया? दोस्तों विधान परिषद को समाप्त करने का प्रस्ताव पारित कर दिया है, तो यह राज्य है दोस्तों आपको मैं बता दूं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के CM Y S Jagan Mohan Reddy. कौन है दोस्तों? वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी ने यह प्रस्ताव पारित किया दिया है। वहाँ की क्या है ये? सीएम है। बात करें विधान परिषद की तो वर्तमान में कितने में है? छह राज्यों में है। अब कितने में हो जाएगी? पाँच में। ओके दोस्तों, पहले जम्मू कश्मीर में थी, तब सात में थी, फिर छः में हो गई, अब कितने में हो जाएगी? पाँच में। और कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में। ओके दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में कनाडा में भारत का नया उच्चायुक्त किससे नियुक्त किया गया है? भारत का नया उच्चायुक्त कहाँ पे? कनाडा में। तो यह नियुक्त किया गया है दोस्तों अजय बिसारिया को। किसे? अजय बिसारिया को। ओके दोस्तों, नाम याद कर लेना इनका, अजय बिसारिया को। कहाँ पे? कनाडा में भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। ओके दोस्तों, हाल ही में केरल की मीडिया पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? केरल के मीडिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों एन राम जी को। किसे? एन राम को। क्या है ये? तो द हिंदू नाम सुना होगा दोस्तों आपने, द हिंदू पत्रिका के पत्रकार है कौन? के एन राम, जिनको एन राम को कहाँ का? केरल के मीडिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बात करें केरल की, जो केरल के बारे में आप दोस्तों जानते होंगे, पीएम यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम है दोस्तों कौन? पिनराई विजयन, पिनराई विजयन। ओके दोस्तों, और आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के क्या है दोस्तों? आरिफ मोहम्मद खान क्या है यहाँ के? एएम के आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर है। तो ओके दोस्तों, राज्यपाल है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यह राजस्थान विशेष क्वेश्चन है दोस्तों, अच्छे से ध्यानपूर्वक देखना। राजस्थान के लिए है। राजस्थान में पटवारी हुई, पुलिस हुई, अन्य भी प्रतियोगी परीक्षा जितनी भी है उनके लिए इम्पोर्टेंट है। प्रथम क्वेश्चन है, भारतीय Railway द्वारा कौन से जिले को बुलेट ट्रेन के कॉरिडोर में शामिल किया गया है? राजस्थान का कौन सा जिला है जिसे बुलेट ट्रेन के लिए कॉरिडोर में शामिल किया गया है? तो वह जिला है दोस्तों जयपुर। कौन सा जिला है दोस्तों? जयपुर। दूसरा क्वेश्चन है, याद हो गया होगा दोस्तों, बहुत ईजी क्वेश्चन है कि बुलेट ट्रेन चलेगी कहाँ पे? जयपुर में भी चलेगी। तीस जनवरी 2020 को राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय खादी सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? तो यह उद्घाटन किया है माननीय अशोक गहलोत जी ने। यहाँ के सीएम कौन है? अंतर्राष्ट्रीय खादी सम्मेलन का उद्घाटन किया है। अगला है दोस्तों हमारा कि दसवीं अनुसूची के तहत, दसवीं अनुसूची के तहत बनाए गए नियमों की समीक्षा के लिए गठित समिति का सभापति किसे बनाया गया है? कहने का मतलब दोस्तों जो दसवीं अनुसूची है उसके तहत बनाए गए कानूनों की, कानूनों के लिए एक गठित समिति गठित की गई है, जिसका सब सभापति किसे बनाया गया है? तो सीपी जोशी थे। और सीपी जोशी का तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि एक वोट से सीएम नहीं बन पाए थे। कोई समय ऐसा था जो एक वोट से क्या नहीं बन पाए थे, ये सीएम नहीं बन पाए थे। ओके दोस्तों, चलते हैं अगला अगला पॉइंट देखना दोस्तों चार नंबर का। राजस्थान में पंचायती राज चुनाव के तीसरे चरण के तहत सर्वाधिक मतदान कहाँ पे हुए? तो हनुमानगढ़ जिले में हुए हैं। सर्वाधिक मतदान कहाँ पे दोस्तों? हनुमानगढ़ जिले में। कौन से संस्करण में? तीसरे संस्करण में। अगला अंतिम है दोस्तों, पाँच फरवरी 2020 को राजस्थान के शहर को विश्व विरासत प्रमाण पत्र दिया गया है। तो राजस्थान का कौन सा जिला है जिसे पाँच फरवरी 2020 को राजस्थान के कौन सा जिला है जिसको विश्व विरासत प्रमाण पत्र दिया जाएगा? दोस्तों दिया नहीं गया है, दिया जाएगा पाँच फरवरी को। तो कौन सा जिला है? जयपुर। आपको भी पता है दोस्तों कि विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है जयपुर को, और इसका प्रमाण पत्र कब दिया जाएगा? पाँच फरवरी को दिया जाएगा। ओके दोस्तों, समझ में आ रहा होगा। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा है आपको, राजस्थान का प्लस भारत का वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक कीजिए सर्वप्रथम, फिर शेयर कीजिए, और आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों इंस्टाग्राम हो, चाहे इसे ट्विटर हो, चाहे व्हाट्सएप हो, चाहे फेसबुक हो, ट्विटर और टेलीग्राम, जो भी आपके पास में है उनमें सर्व सभी में शेयर कर दीजिए इसको। आप ही का चैनल है दोस्तों, प्लीज़ शेयर करना ना भूलें और लाइक करना तो आपका फ़र्ज़ बनता है दोस्तों। यदि आज आप लाइक करोगे, हमारा उत्साह बढ़ता है उससे, तो लाइक करना ना भूलें। और इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, जो भी फेसबुक वगैरह, ट्विटर वगैरह है, उन पर इसको शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही।